नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, आज हमारे सामने खड़ा है 2024 मॉडल हार्ले डेविडसन का X440 अपने न्यू ऑरेंज कलर में। इस कलर में ये बाइक आपको कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में एक बार कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों आप जानने वाले हो कि अगर आप X440 इस बाइक को लेना चाहते हैं तो इस बाइक में आपको कितना टॉप स्पीड मिल जाएगा, साथ ही सिटी में राइड करते हैं तो इस बाइक में आपको कितना माइलेज मिलेगा, कितने स्पीड में आप इस बाइक को हाईवे में क्रूज कर सकते हैं और कितने स्पीड में जाने के बाद बाइक के हैंडल बार में वाइब्रेशन महसूस होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानकारी मिलने वाली है। साथ ही इस बाइक के मिलने वाले इसके सभी फीचर्स की बात करेंगे और आप अगर इस बाइक को फाइनेंस में लेना चाह रहे हैं तो मिनिमम कितना डाउन पेमेंट करना होगा, हर महीने ईएमआई कितना पे करना होगा, इसके बारे में भी आपको जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए यहाँ से वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के वीडियो के लिए मैं आया हूँ अपने JAMSHEDPUR के प्रीमिया शोरूम में। शोरूम का एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। तो वीडियो में दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आप Harley Davidson X440 इस बाइक को लेते हैं तो बाइक में आपको कितना माइलेज मिलेगा। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि जब ये बाइक हमारे JAMSHEDPUR यूनियन बाइक्स में आया था तो मैंने इस बाइक का एक सिंगल राइड में City Mileage Test किया था और मुझे इस बाइक में थर्टी प्लस का माइलेज मिला था। और मेरा मानना है कि आप भी अगर इस बाइक को लेकर आराम से सिटी में राइड करेंगे सिंगल राइड में तो आपको भी 28 से लेकर करीब 32 तक का माइलेज देखने को मिलेगा। और दोस्तों बात करते हैं इस बाइक की सीट की, तो आपको बताना चाहूंगा कि बाइक का सीट हाइट 805 mm है, मेरा हाइट है 5'10। आप देखिए मैं इस बाइक में बहुत ही आराम से बैठ पा रहा हूं और मेरे दोनों पैर फ्लोर पे बहुत ही आसानी से लग भी पा रहे हैं। तो आपको दिखाने का मकसद ये था कि अगर आपका हाइट 5 फीट 5 इंच भी होता है तो आप इस बाइक को लेके बहुत ही आराम से राइड कर पाएंगे। और अब बात करते हैं इस बाइक के टॉप स्पीड की, तो आपको बताना चाहूंगा कि इस बाइक में आपको हाईवे में 145 से 150 किलोमीटर पर आवर का टॉप स्पीड मिल जाता है। साथ ही इस बाइक के हैंडल बार के वाइब्रेशन की बात करूं तो जब आप इस बाइक को 100-110 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से ऊपर राइड करेंगे तब आपको इस बाइक के हैंडल बार में बहुत ही हल्का सा वाइब्रेशन महसूस होता है। और आप इस बाइक को लेके हाईवे में 90 से लेके 100 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में क्रूज भी कर सकते हैं। और एक बात दोस्तों आप सबसे मैं शेयर करना चाहता हूँ, काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि इस बाइक का कितना सर्विस फ्री मिलता है। आपको बताना चाहूँगा बाइक में आपको 3 सर्विस फ्री मिल रहा है, जिसमें बाइक का जो भी इंजन ऑयल, ऑयल फिल्टर या फिर एयर फिल्टर चेंज होता है उसके ही आपको पैसे को पे करना है। उसके बाद जितने भी सर्विस है इसका पेड सर्विस होता है और उसका जो सर्विस इंटरवल है आप देखेंगे वो आपको 10,000 किलोमीटर का मिल रहा है। इतना सर्विस इंटरवल आप देखेंगे किसी कार वगैरह को होता है। तो अगर इसको ध्यान में रखते हुए अगर आप देखेंगे तो ये बाइक आपको लगेगा कि बहुत ही लो मेंटेनेंस बाइक है। और बताना चाहूँगा कि इस बाइक को आप किसी भी हीरो के ऑथराइज सर्विस सेंटर में जाके सर्विस करवा सकते हैं, आपको अलग से कहीं हार्ले के सर्विस सेंटर में जाने की जरूरत नहीं है। आप अगर दोस्तों Harley Davidson X440 इस बाइक को लेना चाहते हो तो बाइक में आपको टोटल तीन वेरिएंट मिलता है। आपके स्क्रीन पर आप देख रहे हैं X440S, ये टॉप मॉडल है। इसका हमारे JAMSHEDPUR का ऑन रोड प्राइस है three lakh thirty three thousand rupees. इसे में आपको एक विविड मिलता है, उसका हमारे JAMSHEDPUR का ऑन रोड प्राइस है थ्री लाख इलेवन थाउजेंड रुपीज़। और एक तीसरा है डेनिम, उसका हमारे JAMSHEDPUR का ऑन रोड प्राइस है two lakh eighty eight thousand rupees. और आप अगर दोस्तों Harley Davidson X440S इस टॉप मॉडल को फाइनेंस में लेना चाहते हैं तो हमारे JAMSHEDPUR के IDFC first bank से आप इस बाइक को 49,999 के डाउन पेमेंट पे फाइनेंस भी करा सकते हैं। इस बाइक का 36 मंथ का EMI, 48 मंथ का EMI और 60 मंथ का EMI आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। और अब दोस्तों इस बाइक के मिलने वाले इसके सभी फीचर्स की बात करते हैं। सबसे पहले आप इस बाइक का रियर मिरर देख लीजिए जो आपको राउंड शेप में मिल रहा है और आप देख रहे हैं सेंटर में हार्ले का एक लोगो भी लगा है। हेडलैम्प की तरफ आएंगे तो आप देख रहे हैं इसमें आपको राउंड शेप में काफ़ी प्रीमियम सा हेडलैम्प मिल रहा है और हेडलैम्प के साइड में आप देख रहे हैं एक क्रोम यूज़ किया गया है। और इसके हेडलैम्प में एक खास बात है, आप देखिए इसके लो बीम में आपको प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प मिल रहा है। सेंटर में एलईडी पोजीशन लाइट है जो ऑन होने के बाद कुछ इस तरह का नजर आएगा और ऊपर में हाई बीम में आपको एलईडी मिलता है। इसका जो टर्न सिग्नल इंडिकेटर है राउंड शेप में मिल रहा है, इसमें एलईडी है और आप देख रहे हैं ये दोस्तों काफ़ी फ्लेक्सिबल है और ऑन होने के बाद ये भी आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा। सस्पेंशन पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं इस बाइक में आपको 43 mm डाया का यूएसडी फॉर्क मिल रहा है और फॉर्क के साइड में आप देख रहे हैं यहाँ पर एक रिफ्लेक्टर है और बॉडी कलर से पेंट आपको इस बाइक का मडगार्ड नजर आएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, ये आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा। साइड में आप देख रहे हैं यहाँ पर एक काफ़ी अच्छा सा एक फ्रेम लगाया गया है जिसके ऊपर मडगार्ड फिट है। और इस बाइक के अलॉय व्हील पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको 18 इंच का डायमंड कट अलॉय व्हील मिल रहा है और आप देखिए इसके फ्रंट में आपको 100 बाई 90 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर और इसके फ्रंट ब्रेक में 320 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है, रियर में 240 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है और बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस मिल जाता है। बाइक के ग्रैब बार पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं दोस्तों इस बाइक में आपको काफ़ी स्पोर्टी सा स्प्लिट ग्रैब बार मिल रहा है और बताना चाहूँगा ये दोस्तों कास्ट आयरन मटेरियल का बना है। इसके रियर मडगार्ड पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं ये आपको टू पीस में मिल रहा है। ऊपर वाला पार्ट जो आप देख रहे हैं जो बॉडी कलर से पेंट है ये मेटल का है और ये आपको प्लास्टिक मटेरियल का मिलता है। साथ ही इसका जो टेल लैंप आप देख रहे हैं काफ़ी स्लीक सा है कैप्सूल के शेप में और आपको नजर आ रहा है इसमें आपको एलईडी मिल रहा है। टर्न सिग्नल इंडिकेटर में भी आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको एलईडी मिल रहा है। यहाँ पर भी ये दोस्तों काफ़ी फ्लेक्सिबल है। और मडगार्ड के नीचे की तरफ में देखेंगे तो आपको नजर आएगा यहाँ पर नंबर प्लेट लगाने की जगह दी गई है। इसके ऊपर एक रिफ्लेक्टर है, रिफ्लेक्टर के ऊपर एक एलईडी लाइट है जो मडगार्ड के ऊपर लाइट फोकस करता है और इसका कंप्लीट रियर वाला मडगार्ड आप देखिए आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा। रियर सस्पेंशन की तरफ चलेंगे तो आप देखिए यहाँ पर आपको Gas charge, seven step adjustable spring loaded hydraulic type suspension मिलता है, जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। रियर में आपको 17 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील में आप देखिए यहाँ पर आपको 140 बाई 70 सेक्शन का ट्यूबलेस टायर और रियर ब्रेक में आपको 240 mm का डिस्क ब्रेक मिलता है। साथ ही इसका जो एग्जॉस्ट है आपको ब्लैक फिनिश में मिल रहा है और इसमें आपको हार्ली का सिग्नेचर एग्जॉस्ट साउंड भी मिल जाता है। चलिए सुनते हैं। साथ ही दोस्तों आप देख रहे हैं इस बाइक में आपको कंपनी फिटेड लेडीज फुटरेस्ट के साथ साड़ी गार्ड मिल जाता है, जिसे अभी इंस्टॉल नहीं किया गया है। और इस बाइक के चेन कवर पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं इसमें हाफ अपर चेन कवर मिलता है जो प्लास्टिक फाइबर मटेरियल का बना है। इसका जो पिलियन फुटरेस्ट है इसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। आप देख रहे हैं यहाँ पर एक रबड़ का ग्रिप है। साथ ही राइडर वाले पे आएंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ भी रबड़ का ग्रिप है, इसका भी क्वालिटी काफ़ी अच्छा रखा गया है। आप देख रहे हैं गियर लीवर आपको कुछ इस तरह का मिल जाता है। और इस बाइक में आपकी सेफ्टी के लिए साइड स्टैंड इंजन का टप स्विच मिलता है। सेंटर स्टैंड दोस्तों आप एसेसरीज में लगवा सकते हैं इस बाइक में। साथ ही इसका जो लेग गार्ड है उसे भी आप एसेसरीज में लगवा सकते हैं। बाइक के साइड पैनल पे दोस्तों ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर एक ग्राफिक है और बताना चाहूँगा ये कंप्लीट पार्ट आपको मेटल का मिलता है। और इस बाइक का फ्यूल टैंक भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये भी दोस्तों आपको मेटल का मिल रहा है और इसमें 13.5 लीटर कैपेसिटी मिल रहा है। और ग्राफिक पे ध्यान देंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर डार्क ग्रे कलर का ग्राफिक को यूज़ किया गया है। और टैंक के ऊपर आप देख रहे हैं हार्ले डेविडसन X440 आपको 3D में लगा मिलता है। इसका जो फ्यूल वाला कैप है ये भी देख लीजिए, ये आपको ब्लैक फिनिश में मिल रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसमें जो की है आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी का वेव की मिलता है जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसका जो फ्यूल वाला कैप है आप देखिए ये टैंक के साथ अटैच है जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसे लॉक करने के लिए बस इसे प्रेस कर दीजिए और ये लॉक हो जाता है। सीट पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं दोस्तों इस बाइक में आपको स्टेप अप सीट मिल रहा है। और सीट में जो फॉर्म यूज़ किया गया मैं आपको दिखाता हूँ। आप देखिए ये दोस्तों बहुत ही सॉफ्ट है, तो आप सिटी में राइड कीजिए या फिर हाईवे में, दोनों टाइम आपको इस बाइक का सीट बहुत ही कंफर्टेबल महसूस होगा। बस एक छोटी सी कमी मुझे महसूस हो रही है यहाँ पर, आप देखेंगे जो राइडर वाला सीट है यहाँ से इसकी चौड़ाई आपको थोड़ी सी कम महसूस होगी। और इस बाइक के कंसोल में दोस्तों आपको राउंड शेप में 3.5 इंच का कलर टीएफटी डिस्प्ले मिलता है। अगर मैं की ऑन करता हूं तो आप देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस इसमें नजर आएगा। और इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी मिल रहा है जिसमें आप call alert, miss call alert, call receive करना, रिजेक्ट करना, नेविगेशन देखना और साथ ही म्यूजिक वगैरह को ऑपरेट भी आप कर पाएंगे। कहाँ से? लेफ्ट साइड के यहाँ पर जो स्विचेस लगे हैं यहाँ से। डिस्प्ले पे ध्यान देते हैं। आप देखिए डिस्प्ले के सबसे ऊपर में इंजन चेक लाइट इंडिकेटर दिया गया है, आरपीएम है, टाइम है, बड़े फॉन्ट में किलोमीटर पर आवर, ऑडोमीटर और फ्यूल गेज आप देख पा रहे हैं। और डिस्प्ले के नीचे आप देखिए यहाँ नीचे में आपको यूएसबी मोबाइल चार्जिंग सॉकेट भी मिलता है। इसका जो मोड बटन आप देखिए यहाँ पर कहीं भी नहीं दिया गया है। इसका मोड बटन ये लेफ्ट साइड में जो स्विचेस लगा यही है। अगर मैं यहाँ से इसे प्रेस करता हूँ तो आप ऑडोमीटर वाली जगह में इसका ट्रिप देख पाएंगे, साथ ही ट्रिप बी देख पाएंगे। इसके बाद किलोमीटर पर लीटर और रेंज भी देख पाएंगे, टाइम देख पाएंगे, सर्विस ड्यू रिमाइंडर के साथ, और भी डिस्प्ले में बहुत सारी चीज़ें उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। और इंडिकेटर्स पे ध्यान देंगे तो आप देखिए ऊपर में राइट एंड लेफ्ट साइड का टर्न सिग्नल इंडिकेटर, यहाँ पर साइड साइड इंडिकेटर, और इस तरफ में आपको आप देखिए यहाँ पर हाई बीम इंडिकेटर नजर आएगा, यहाँ एबीएस इंडिकेटर है और नीचे में हार्ले डेविडसन लिखा गया है। हैंडल बार पे ध्यान देंगे तो आप देख रहे हैं इस बाइक का हैंडल बार दोस्तों साइज में बहुत ही बड़ा है। राइट साइड के हैंडल बार में आपको engine start and stop switch के साथ हजार्ड स्विच और आपकी सेफ्टी के लिए यहाँ पर एसओएस स्विच भी आपको मिल जाता है। और लेफ्ट साइड के हैंडल बार में आएंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर इंटीग्रेटेड आपको high beam low beam pass switch मिल रहा है। ये मोड बटन है, इससे आप डिस्प्ले को भी ऑपरेट कर पाएंगे और आपका कोई कॉल वगैरह आएगा तो उसे रिसीव करना है, रिजेक्ट करना, वो भी आप यहीं से कर पाएंगे। और यहाँ पर टर्न सिग्नल इंडिकेटर स्विच के साथ हॉर्न मिल जाता है। और इस बाइक के इंजन में आपको 440 सीसी का 4 stroke single cylinder air and oil cooled engine मिलता है, जिसमें आपको मैक्सिमम पावर 27 bhp का पावर और मैक्सिमम टॉर्क 38 Nm का टॉर्क मिलता है, जिसके साथ इसके ट्रांसमिशन में आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ फ्यूल सप्लाई सिस्टम में फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम और स्टार्टिंग में आपको सिर्फ सेल्फ स्टार्ट मिल जाता है। और इस बाइक में दोस्तों आपको 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है और बाइक का जो कर्व वेट है 190.5 kg है, तो वेट थोड़ा सा ज़्यादा है, मगर जब आप इसे राइड करेंगे तो ये किसी 100 सीसी बाइक की तरह आपको महसूस होगा। तो आप सबसे बस बोलना चाहूँगा कि अगर आप JAMSHEDPUR इसके आसपास से हैं और इस बाइक का टेस्ट राइड या फिर इसे परचेस करना चाहते हैं अच्छा ऑफर में, तो आप आइए हमारे JAMSHEDPUR के PREMIA Showroom में। शोरूम का एड्रेस कॉन्टैक्ट नंबर आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा है। और बताना चाहूँगा एक बार फिर से कि मैं इस बाइक का एक सिंगल राइड में सिटी और हाईवे माइलेज टेस्ट कर चुका हूँ। अगर आप इन दोनों वीडियो को देखना चाहते हैं तो वीडियो लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। और मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करके शेयर करें और चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल में कर दीजिएगा, ताकि इसी तरह के और नए वीडियो आप तक पहुंच सके। और बाइक के बारे में कोई और जानकारी चाहिए होगी तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर भी पूछ सकते हैं।